हेलो फ्रेंड्स आजwnे इस वीडियो में हम जानेंगे कि क्या कोई। प्र्याइबेट पर्सन किसी दुसरे वैक्ति को गिरहफ्तार कर सकता है। आए हम इसको समझते हैं, बहुत अशान सब्दों में, यह कि private person किसी दुसरे बैक्ति को गिरफतार कर सकता है, वह दो प्रकार के बैक्तियों को गिरफतार कर सकता है, पहला प्रकार हुआ है जिसमें कोई बैक्ति उसके उपस्थिती में कोई औजमानती तथा शंगे अपराद करता हो, अब औजमानती तथा शंगे अपराद क्या है, इसको देखते हैं, औजमानती तथा शंगे अपराद से, मतलब है, जैसे कुदारन से समझते हैं, जैसे चोरी का अपराद, किसी को जान से मारने की हत्या, किसी की हत्या करने का प्रयाश का अपराद, या किसी की हत्य बैक्ति के उपस्थिती में करता है तो वह बैक्ति इसको गिरफतार कर सकता है यह हुआ एक प्रकार का दूसरा है कि कोई भी किसी भी प्रोक्लेम्ड ओफेंडर को प्राइबेट परसन गिरफतार कर सकता है अब यह प्रोक्लेम्ड ओफेंडर क्या है इसको समझते हैं प्रोक् आक्षद यह है कि वह जो वारेंट चारी हुआ है उसके बुरुद्ध हुआ किसी भी तरह से उसके बुरुद्ध तामील नहीं हो यानि execution उसका नहीं हो तो उसे हम proclaimed offender कहते हैं तो ऐसे बैक्ति को भी private person गिरफ्तार कर सकता है अब प्रस्न पैदा होता है कि जदी कोई private person गिरफ्तार करता है किसी दुसरे बैक्ति को तो गिरफ्तार करने के बाद वह क्या करेगा तो बहुत आशान है कि गिरफ्तार करने के बाद बिना देरी किये वह गिरफ्तार किये गए बैक्ति को किसी पुलिश पदाधिकारी के पास या पुलिश पदाधिकारी के अनुपस्थिती में निकटतम थाने में उसको जो है निकटतम थाने में उसको शुपुर्द किया ज कि जो बैक्ति इस तरह से जो बैक्ति इस तरह से गिरफतार किया गया है उसका क्या होगा तो इसके तीन परिस्थिती हैं पहला परिस्थिती यह है कि जब उसको पुलिश ओफिशर के समक्ष पेश किया जाता है और वह पुलिश ओफिशर को यह विश्वास करने का कारण बनत तो ऐसी इस्थिति में वह पुलिश ओफिशर जो है उसको गिरफतार करेगा यह रहा पहला इस्थिति दूसरा इस्थिति क्या है कि ज़दी पुलिश ओफिशर को यह बिश्वास करने का कारण है कि वह बैक्ति असंगे अपराद किया है तो वह अशंगे अपराद किया है तथा नाम पुछने पर नाम और उसका पता पुछने पर वह बैक्ती अपना नाम पता नहीं बताता है या बताता है लेकिन पुलिश ओफिशर को लगता है कि यह गलत बता रहा है तो वैशे शूरत में उस बैक्ति को गिरफतार किया जा शकता है तिसरा सिचुएशन क्या है लेकिन जदी पुलिश ओफिशर को ऐसा लगता है कि उसने कोई अपराद नहीं किया है ऐसा पिस्वास करने का उसके पास कारण है तो वह उसे तुरत रिलीज कर देगा यह था मित्रों आज हम लोग को समझने का यह एक प्रयास था कि क्या कोई private person किसी दुसरे बैक्ति को गिरफतार कर सकता है या नहीं तो इसके संबंद में जदि आपके पास कोई जिग्यासा हो और कोई प्रश्ण हो तो आप इसको पूछ सकते हैं कमेंट बॉक्स में लिकर धन्यवाद